हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कुछ अच्छा कर रहे होंगे। इंजीनियर्स, जब भी हम ब्रिज के कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं, आप माइनर ब्रिज को देख लीजिए या फिर आप Major bridge को देख लीजिए, तो आप उसमें Cross Girder के बारे में सुन रहे होते हैं। तो जनाब आज के सेशन में हम बात करेंगे कि Cross Girder क्या होता है, Cross Girder को हम क्यों प्रोवाइड करते हैं, उसका एक ब्रिज में क्या फंक्शन होता है, कितने टाइप के Cross Girder होते हैं, आपका End Cross Girder क्या होता है, आपका इंटरमीडिएट Cross Girder क्या होता है, और इसके साथ साथ हम ये भी एनालिसिस करेंगे कि Major bridge के प्रोजेक्ट में Cross Girder की ड्राइंग की डिटेल को हम कैसे पढ़ते हैं, उसको कैसे समझते हैं, और इसके साथ साथ हम आपको ड्राइंग के थ्रू ये भी एनालिसिस करवाएंगे कि जो आपका Major bridge का प्रोजेक्ट होता है उसमें कितने Cross Girder आएंगे, इसकी काउंटिंग कैसे की जाती है, आपके कितने End Cross Girder आएंगे, कितने आपके इंटरमीडिएट Cross Girder आएंगे, उसकी कंप्लीट डिटेल को आज हम ड्राइंग के थ्रू कंप्लीटली एनालिसिस कर रहे होंगे। तो जनाब इस वीडियो को आप पूरा देखिए तो आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिल रही होंगी, जिसके थ्रू आप साइट पे जाके एग्जीक्यूशन भी करवा सकते हैं और एक ब्रिज के एस्टिमेशन और कॉस्टिंग का भी काम कर सकते हैं। तो इंजीनियर्स, मैं हूं Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर इंजीनियर्स, मैं आप सभी का reinforce training institute for civil engineers के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। तो आप बने रहिए हमारे साथ, हम करते हैं अपने सेशन को स्टार्ट। इंजीनियर्स, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको Major bridge के प्रोजेक्ट का ड्राइंग दिख रहा होगा। तो जनाब आज के सेशन में हम बात करने वाले थे कि आपका Cross Girder क्या होता है, End Cross Girder क्या होते हैं, इंटरमीडिएट Cross Girder क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Cross Girder क्या होता है। तो Cross Girder की बात करने से पहले आप इस बात को समझ लीजिए कि आपका मेन गर्डर क्या होता है। जो हमारा ब्रिज होता है उस ब्रिज की लेंथ की डायरेक्शन में जो आपके गर्डर आते हैं वो सारे आपके मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर कहलाते हैं। लेकिन जो गर्डर आपका ब्रिज के ब्रिज की डायरेक्शन में आता है, या फिर बोलें जो गर्डर आपका ब्रिज की ट्रांसफर डायरेक्शन में आता है, उसको हम क्या बोलते हैं, Cross Girder बोलते हैं। जो आपके इस तरह से मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है, इन गर्डर को सपोर्ट करने के लिए इस तरह से जो हम गर्डर प्रोवाइड करते हैं, ये गर्डर आपका क्या कहलाता है, Cross Girder कहलाता है, जो कि लॉन्गिट्यूडनल गर्डर को मूवमेंट करने से बचाता है। जो आपके लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है वो आपके इस तरह से रखे रहते हैं अबेटमेंट कैप के ऊपर या फिर पियर कैप के ऊपर, वो इस तरह से मूवमेंट कर सकते हैं व्हीकल के लोड की वजह से। तो जो आपका मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है वो इस तरह से मूवमेंट ना करे, इसलिए बीच में हम इस तरह से क्या करते हैं, Cross Girder लगा देते हैं, जो कि मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर को होल्ड करके रखते हैं, उसकी पोजिशन को फिक्स करके रखते हैं। I hope अभी तो आपको समझ में आ गया होगा कि आपके Cross Girder क्या होते हैं। और हम देखने वाले हैं Cross Girder में भी आपके दो तरह के गर्डर मिलेंगे, एक आपका End Cross Girder होगा, दूसरा आपका इंटरमीडिएट Cross Girder होगा। तो जो आपका स्पान होता है उस स्पान के एंड पे हम लोग क्या प्रोवाइड करते हैं, आपका End Cross Girder प्रोवाइड करते हैं। और जो आपका स्पान होता है उसके मिड पोर्शन में हम लोग क्या करते हैं, मिड Cross Girder प्रोवाइड करते हैं, या फिर हम उसको इंटरमीडिएट Cross Girder भी बोलते हैं। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि जो आपका एक स्पान होता है उस स्पान के स्टार्टिंग में और एंड में हमारे क्या आते हैं, End Cross Girder आते हैं। और जो आपका मिड पोर्शन होता है उस स्पान का जो इंटरमीडिएट पोर्शन होता है उसमें क्या आता है, आपका इंटरमीडिएट Cross Girder आता है। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि एक स्पान में क्या होगा, आपका एक इंटरमीडिएट Cross Girder आएगा और दो आपके End Cross Girder आएंगे। तो अभी मैं आपको Major bridge प्रोजेक्ट की ड्राइंग में लेके चलता हूं और वहां पे आपको दिखाता हूं कि जो हमारा Cross Girder होता है, इंटरमीडिएट Cross Girder है, End Cross Girder है, उसकी डिटेल को ड्राइंग में कैसे पढ़ते हैं ताकि आप उसको फील कर पाएंगे और साइड पे उस तरह का एग्जीक्यूशन कर पाएंगे। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको ये Major bridge के प्रोजेक्ट का ड्राइंग दिख रहा है। मैं आपको गर्डर की डिटेल में लेके चलता हूँ और जो आपको गर्डर का डिटेल है वो आपको कहाँ पे दिखाई देगा, जब आप अपनी डेक स्लैब का प्लान देखेंगे तो वहाँ पे चीज़ें आपको दिखाई दे रही होंगी। तो आप देख सकते हैं इस तरह से। इंजीनियर्स आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आपको ये डेक स्लैब का प्लान दे रखा है। इस डेक स्लैब के प्लान में आप देख सकते हैं कि जो हमारा Cross Girder है वो किस तरह से आएगा, आपके End Cross Girder किस तरह से फिक्स होंगे और आपका जो इंटरमीडिएट Cross Girder है वो किस तरह से फिक्स होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा क्या है, पूरा का पूरा गर्डर का डिटेल यहाँ पे दे रखा है। इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा ये हमारे क्या है, मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है। इसको हम क्या बोल रहे हैं, मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर बोल रहे हैं। ये हमारा क्या है, मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है जो कि इस तरह से आएगा। ये हमारा मिड रेक्टेंगल पार्ट है, ये हमारा टेपर पोर्शन है और ये आपका एंड रेक्टेंगल पार्ट है। तो ये हमारा क्या है, फर्स्ट मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है जो कि इस तरह से प्लेस किया जाएगा, ये आप देख सकते हैं। तो ये हमारा क्या है, फर्स्ट मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है जिसका स्टार्टिंग फेस आपका 625 का है और जो आपका मिड फेस है वो कितने का है, 325 का है, बीच में आपका टेपर हो रहा है। इसी तरह से देखेंगे हमारा क्या सेकेंड आपका मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है जो कि सेम दे रखा है। इस तरह से मैं मार्क कर देता हूं ताकि आप Cross Girder को सही से समझ पाएं। ये जो भी हम यहाँ पे देख रहे हैं वो सिर्फ Cross Girder को समझने के लिए देख रहे हैं। ये इस तरह से हमारा सेकेंड आपका मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर आएगा जो कि इस तरह से टेपर हो रहा है। फिर ये आपका रेक्टेंगल वाला फेस आएगा 325 वाला, फिर ये इस तरह से टेपर होगा और फिर आपका ये 625 mm वाला फेस आएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे आपका थर्ड मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर आएगा, ये आपका 625 mm वाला रेक्टेंगल फेस है। उसके बाद ये फिर आपका टेपर होगा 1500 मिलीमीटर लेंथ में और फिर उसके बाद ये आपका 325 mm वाला फेस आएगा और ये फिर आपका टेपर होगा 1500 मिलीमीटर लेंथ में और उसके बाद ये फिर से आपका रेक्टेंगल हो जाएगा। तो इस तरह से आप ये देख सकते हैं किस तरह से हमारे मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर आ रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक स्पान में हमारे तीन मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर आ रहे हैं जिसको हम थ्रू आउट लेंथ ऑफ आपका ब्रिज देखने को मिलेगा। अब इसमें हमारे Cross Girder कहाँ आएंगे, वो मेन मुद्दे की बात है। ये हमारे क्या हो गए, ब्रिज के मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर हो गए हैं। अब इन मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर को सपोर्ट करने के लिए, ताकि ये अपनी पोजीशन से टच से मस ना हो, इसके लिए हम क्या प्रोवाइड करते हैं, Cross Girder प्रोवाइड करते हैं। तो आप देखेंगे इसमें Cross Girder कैसे आते हैं। ये हमारा Cross Girder है, ये देखेंगे ये हमारा क्या कहलाएगा, Cross Girder कहलाएगा, जो आप इस तरह से देख रहे हैं। ये हमारे सब क्या है, Cross Girder है। ये देखेंगे ये हमारा क्या है, End Cross Girder है जो कि इस तरह से आएगा।
ये हमारा क्या है, End Cross Girder है। ये आपका क्या है, फर्स्ट End Cross Girder है, और ये आपका क्या है, सेकेंड End Cross Girder है, जो कि हम स्पान के दोनों एंड पे प्रोवाइड करते हैं। ये देखेंगे तो आप इंजीनियर्स यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है उसको सपोर्ट करने के लिए, उसको होल्ड करने के लिए हम स्पान के दोनों साइड में, जहाँ से स्पान स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे और जहाँ पे स्पान खत्म हो रहा है वहाँ पे, दोनों साइड हम लोग क्या कर रहे हैं, End Cross Girder प्रोवाइड कर रहे हैं। ये आपका क्या कहलाएगा, ये आपका End Cross Girder कहलाएगा। इसको हम क्या बोलेंगे, End Cross Girder बोलेंगे। ये हमारा क्या कहलाएगा, End Cross Girder कहलाएगा। ये हमारा क्या है, End Cross Girder है। इसको हम क्या बोल रहे हैं, End Cross Girder बोल रहे हैं। ये हमारा End Cross Girder है और ये भी हमारा क्या है, End Cross Girder है। इस तरह से आप देख सकते हैं। तो ये दोनों क्या है, आपके End Cross Girder हैं। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि जो आपका एक स्पान है उसमें आपके दो End Cross Girder आएंगे, ये तो डेफिनेटली है, आएंगे ही आएंगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपका End Cross Girder है उसका ब्रेथ कितना होगा। तो उसका ब्रेथ आपको यहाँ पे दे रखा है 300 मिलीमीटर, मीन्स आपका एक फीट ये दे रखा है, ये देखेंगे ये हमारा End Cross Girder है, इसका आपको ब्रेथ दे रखा है 300 मिलीमीटर। ये देखेंगे यहाँ पे इसका ब्रेथ दे रखा है 300 मिलीमीटर। अगर इसका लेंथ निकालना है तो लेंथ निकालने के लिए आप ये देख सकते हैं, लेंथ निकालने के लिए आपको ये डायमेंशन दे रखे हैं। अगर आप इसका लेंथ निकालना चाहते हैं तो उससे आप यहाँ पे देखेंगे कि जो हमारा मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है उसका डिटेल दे रखा है सेंटर टू सेंटर, ये देखेंगे 2650, यहाँ पे दे रखा है 2650। तो जो हमारा मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है वो आपका centre to centre 2.65 metre पर प्लेस हो रहा है। तो दोनों साइड से अगर आप, आप हाफ हाफ गर्डर माइनस कर देंगे तो इसका लेंथ निकल आएगा जो आपका End Cross Girder है उसका। आप ये देखेंगे, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे इस तरह से जो हमारा मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है उसका सेंटर टू सेंटर स्पेस कितना है, 2.65 मीटर है। मींस जो हमारा मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर है वो आपका 2.65 मीटर की डिस्टेंस पे प्लेस हो रहा है। तो उसके सेंटर्स ये डिटेल दे रखा है। अगर हम यहाँ से हाफ ऑफ गर्डर माइनस कर दें ये, और हम यहाँ से हाफ ऑफ गर्डर माइनस कर दें, तो जो हमारा एक्चुअल लेंथ है वो निकल के आएगा End Cross Girder का। तो वो आप माइनस करके देख सकते हैं, हाफ ऑफ 625 ऊपर से माइनस हो जाएगा और हाफ ऑफ 625 नीचे से माइनस हो जाएगा, तो आपका ये 2025 निकल के आएगा। इस तरह से आप देख सकते हैं जो इसका लेंथ निकल के आएगा एक्चुअली वो कितना होगा, सिर्फ इतना लेंथ होगा ये, ये देखेंगे तो यहाँ से इसका आप ये लेंथ निकाल सकते हैं। ये आपको कितना दे रखा है, 2650 दे रखा है। इसमें से हम दोनों साइड से half of half of 625 minus कर रहे हैं, तो ये माइनस कर लीजिए कितना आएगा।
ये देखेंगे हमने half of half of 625 minus कर दिया तो आपका फुल 625 माइनस हो जाएगा और ये जो आपका बचेगा वो कितना बचेगा, 2025 मिलीमीटर। तो इस तरह से आप ये देख सकते हैं। तो ये हमारा क्या है, आपका जो एंड Cross Girder है उसका लेंथ निकल के आएगा। इसका भी आपका सेम होगा, ये भी आपका सेम होगा। कितना होगा ये आपका 2025 मिलीमीटर। तो ये हमें क्या दे रखा है, आपका एंड Cross Girder का डिटेल दे रखा है, जो कि आपके एक स्पान में कितने आएंगे, आपके दो आएंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट देखेंगे, ये हमारा क्या है, इंटरमीडिएट Cross Girder दे रखा है। ये देखेंगे जो हमारा मिड में आ रहा है वो हमारा क्या कहलाएगा, इंटरमीडिएट Cross Girder कहलाएगा। ये देखेंगे इसको हम क्या बोल रहे हैं, इंटरमीडिएट Cross Girder बोल रहे हैं। अब इस इंटरमीडिएट Cross Girder का जो आपका ब्रेथ है वो कितना दे रखा है, वो भी आपको 300 mm दे, दे रखा है। ये देखेंगे ये भी आपको 300 mm दे रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक स्पान में आपके दो एंड Cross Girder हैं और एक आपका ये इंटरमीडिएट Cross Girder कहलाएगा। ये इसको हम क्या बोल रहे हैं, intermediate cross girder, intermediate cross girder. तो ये हमारा क्या कहलाएगा, इंटरमीडिएट Cross Girder कहलाएगा। तो ये तो हो गया हमारा Cross Girder का लेंथ और उसकी ब्रेथ, क्लियर। और अगर आप इंटरमीडिएट Cross Girder की लेंथ निकालना चाहते हैं तो ये आपका इनर टू इनर ये इसका लेंथ हो जाएगा, तो वो आप निकाल सकते हैं, राइट। अगर आपको इंटरमीडिएट Cross Girder का लेंथ निकालना है तो बहुत ही सिंपल काम है, उसमें कुछ है नहीं है। जो आपका centre to centre main girder का स्पेस दे रखा है वो कितना है आपका 2650 है, और इसमें दोनों साइड से हाफ ऑफ हाफ ऑफ आप गर्डर माइनस कर सकते हैं। और बीच में जो आप देखेंगे वो गर्डर कितने का, 325 का है, तो हाफ ऑफ 325 दोनों साइड से माइनस हो जाएगा। तो 325 हम ऊपर से माइनस कर देंगे और यहाँ से हम 325 माइनस कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा। तो ये जो भी आए आप निकाल लीजिएगा, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से हम आपका इंटरमीडिएट Cross Girder का लेंथ निकाल सकते हैं। जो बीच में गर्डर है वो हमारा 325 का है, तो हम हाफ ऑफ 325 ऊपर से माइनस कर रहे हैं और हाफ ऑफ 325 नीचे से माइनस कर रहे हैं, तो पूरा एक 325 आपका माइनस हो जाएगा। और इस तरह से हमारा जो इंटरमीडिएट Cross Girder है उसका लेंथ निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लेंथ देख सकते हैं। अगर आपको Cross Girder का डेप्थ देखना है तो कैसे देखेंगे, इसके लिए आपको ये सेक्शन एबीसी कट करेंगे तब चीज़ें आपको समझ में आएंगी। अगर आप इसका डेप्थ देखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या कट करना पड़ेगा, सेक्शन कट करना पड़ेगा। वो देखेंगे किस तरह से होगा। अगर आप ये सेक्शन एबीसी कट करते हैं, ये देखेंगे ये हमारा क्या है सेक्शन ए बी और ये हमारा क्या है बी सी है।
और ये सेक्शन एबीसी कट करते हैं और आप यहाँ से देखते हैं आंख लगा के, तो आपको इसकी डेप्थ की डिटेल का पता चलेगा। ये देखेंगे यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, सेक्शन एबीसी दे रखा है। इस साइड आप देखेंगे राइट साइड में, तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, सेक्शन एबीसी मिलेगा। तो सेक्शन एबीसी में आप देख सकते हैं आपको Cross Girder का डिटेल मिलेगा। ये आपको Cross Girder दे रखा है, ये देखेंगे Cross Girder की जो डेप्थ है वो आपको दे रखी है। सेक्शन एबीसी में कितनी है, 530 है। ये देखेंगे जो हमारा Cross Girder है वो कितनी का दे रखा है, 530 का दे रखा है। और इसके बगल में क्या है, आपके मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर आ रहे हैं और इसके ऊपर से आपकी जो डेक स्लैब है वो कास्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारा Cross Girder है उसकी डेप्थ कितनी है, 530 है। ये देखेंगे ये आपको दे रखी है। तो यहाँ पे हमने पूरा एनालिसिस करके आपको दिखा दिया है कि जो हमारे इंटरमीडिएट Cross Girder है उसका लेंथ क्या है, ब्रेथ क्या है, जो आपका एंड Cross Girder है उसका लेंथ क्या है, ब्रेथ क्या है, उसकी डेप्थ क्या होगी। ये सारी चीज़ें आप इस प्लान में देख सकते हैं। और इसके ऊपर से हमारा इस तरह से ये स्लैब भी कास्ट हो जाएगा। इसके ऊपर से हम इस तरह से स्लैब भी कास्ट कर देंगे, ये देखेंगे इस तरह से। तो ये पूरा एनालिसिस है। अब मुद्दे की बात ये है कि जो आपका एंड Cross Girder है, जो आपके इंटरमीडिएट Cross Girder है, इस ब्रिज में कितने आएंगे। ये आपका Major bridge है, 7 स्पान का ब्रिज है। तो एक स्पान में आपके दो एंड Cross Girder हैं, एक इंटरमीडिएट Cross Girder है। तो टोटल ओवरऑल ब्रिज में कितने आपके गर्डर आएंगे उसकी डिटेल को आप देख सकते हैं। मैं आपको स्पान की तरफ लेके चलता हूं तो आपको समझ में आ जाएगा। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि एक स्पान में आपके एक आपका इंटरमीडिएट Cross Girder है और दो आपके एंड Cross Girder है, तो इसको ध्यान रखना है। अब मैं आपको इस Major bridge के प्रोजेक्ट के मेन एलिवेशन और प्लान में लेके चलता हूँ। ये देखेंगे ये हमें इस Major bridge के प्रोजेक्ट का मेन एलिवेशन और प्लान दे रखा है। इसमें आप देख सकते हैं कि हमारा कितना स्पान है, तो आपको समझ में आएगा। और जो हम कई बार डिस्कस भी कर चुके हैं, इसमें आपके 7 स्पान ये देखेंगे, जहाँ से ब्रिज स्टार्ट हो रहा है वो आपका अबटमेंट है, और जहाँ पे ब्रिज खत्म हो रहा है वो भी आपका अबटमेंट E2 है, और बीच में हमारे पियर आ रहे हैं। ये देखेंगे ये हमारा क्या है, पियर है। ये आपको पियर P1 दे रखा है, ये आपको पियर P2 दे रखा है, ये आपको पियर P3 दे रखा है, ये हमारा पियर P4 है, ये आपका पियर P5 है और ये आपका पियर P6 है। तो एक अबटमेंट से लेकर दूसरे पियर तक का हमारा एक स्पान कहलाता है। तो आप देख सकते हैं इसमें कितने स्पान है, तो आपको समझ में आ जाएगा। ये देखेंगे एक स्पान आपको ये दे रखा है, दूसरा स्पान आपको ये दे रखा है, ये तीसरा स्पान आपको दे रखा है, ये हमारा चौथा स्पान है, ये आपका पांचवा स्पान है और ये आपका छठा स्पान है और ये आपका सातवां स्पान है। तो इसमें देख सकते हैं इस ब्रिज में कितने टोटल 7 स्पान आपको ये दे रखे हैं इस तरह से। ये देखेंगे ये आपका फर्स्ट स्पान है 12 मीटर का, ये सेकंड स्पान है 12 मीटर का, सभी स्पान आपके 12 मीटर के, थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है, सिक्स है, सेवन्थ है। तो टोटल इस तरह से इस ब्रिज में आपके 7 स्पान है और आपको अच्छे से पता है इस ब्रिज में कितने स्पान है आपके, 7 स्पान है। अब मैं थोड़ा सा इसको डिटेल में समराइज कर देता हूँ तो चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। आप ये देखेंगे टोटल हमारे स्पान कितने हैं, टोटल स्पान हमारे 7 है इस ब्रिज में। इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं ताकि चीज़ों को आप थोड़ा सही से देख पाएँ। अब आपको पता है कि जो आपका एक स्पान है, वन स्पान में।
क्या हो रहा है। अब आपको अच्छे से पता है कि जो हमारा वन स्पान है, वन स्पान में हमारे कितने End Cross Girder आएंगे, End Cross Girder आएंगे। एक स्पान में आपके दो End Cross Girder हैं और आपके अगर हम Intermediate Cross Girder की बात करें, अगर हम Intermediate Cross Girder की बात करें तो वो आपका एक आएगा। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो आपका एक स्पान है उसमें आपके दो End Cross Girder आएंगे, जो कि स्पान के स्टार्टिंग में और स्पान के एंड में होते हैं। मैंने आपको डायग्राम बना के दिखाया था। और बीच में सपोर्ट करने के लिए मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर को आपका एक Intermediate Cross Girder आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल स्पान कितने सेवन है, तो टोटल Bridge में कितने आपके End Cross Girder आएंगे आप वो देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको समझ में आएगा टोटल End Cross Girder कितने हो जाएंगे आपके, टोटल End Cross Girder कितने हो जाएंगे वो आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। एक स्पान में End Cross Girder कितने हैं, टू हैं, और हमारे टोटल स्पान कितने हैं, सेवन है, तो टोटल End Cross Girder कितने हो जाएंगे आपके, फोर्टीन हो जाएंगे। और इसके बाद आप देख सकते हैं टोटल Intermediate Cross Girder कितने हो जाएंगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपका एक स्पान है उसमें आपका क्या है, एक Cross Girder है, वो भी इंटरमीडिएट, तो टोटल कितने हो जाएंगे, वन इंटू सेवन करेंगे तो आपका ये सेवन हो जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं हमने पूरा एनालिसिस किया हुआ है ताकि आपको पता चल सके कि जो हमारा ये Major bridge का प्रोजेक्ट है उसमें आपके कितने End Cross Girder आएंगे, जो कि आपके फोर्टीन है, और जो आपका Intermediate Cross Girder है वो टोटल कितना आएगा, वो आपका सेवन है। इंजीनियर्स, आई होप आपको समझ में आया हो कि जो हमारे Cross Girder होते हैं इसकी डिटेल को हम ड्राइंग में कैसे पढ़ते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, और आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Reinforce सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी तरह से आपको क्वालिटी कंटेंट मिलता रहेगा। Till then keep learning and keep exploring. Thank you so much.